हमारी मेन क्यारेक्टर का एक साथ दो लोगों के साथ अफेर हो जाता है पर यह दोना एक दूसरे के बहुत यह अच्छे फ्रेंड्स थे प्रॉब्लम तब आई जब वो प्रेंगन्ट होगी हेलो फ्रेंड्स आज मैं आपको एंडिंग बिगिनिंग्स यह 2019 गी एक हॉल्वड मूवी एक्स्प्लेंड करने वाला हूं यह एक बहुत ही कॉंप्लेक्स मैसेज के साथ आती है तो अंतक इस वीडियो को जरूर देखेगा और बिना अगजिदरी के एक्स्प्लेंशन स्टार्ट करते हैं मूवी स्टार्ट होते ही हमारी मेन क्यारेक्टर डैफनी हमसे इंट अच्छा लगता है डैफनी अपने आपको समालने की बहुत कोशिश करती है लोगों में घुल मिलने की कोशिश करती है पर राद में उसे बहुत रोना आता है वो पहले आर्ट गैलरे में काम करती थी उसे पेंटिंग विगर यह सब चीज़े बहुत ही अच्छी लगती है तो एक लास उसने जॉइन किया है जहाँ पर उसके कुछ फ्रेंड्स हैं इंफ्रेंड्स से उसने बात की कहा कि मुझे लगा था कि मुझे उससे शादी करूँगे हम हमेशा एक साथ रहेंगे उसे अब लगने लग किया था कि वो भी अपनी मदर की तरह पूरी लाइफ सिर करते हैं पर कहीं भी उसे जॉब नहीं मिलता अब क्रिस्मस आ चुका था तो अपने मदर से मिलने के लिए मदर का और एक न्यू बॉइफ्रेंड है मदर को लग रहा था कि डैफनी अभी अपने बॉइफ्रेंड के साथ है और वो नहीं आया जब उससे बताती है तो मदर न चीज ट्राइ नहीं करते हैं 31 डिसेंबर को डैफनी के सिस्टर ने एक पार्टी रखी थी डैफनी के कोई भी फ्रेंड्स नहीं तो अकिली खड़ी थी तब उसके पास फ्रैंक आ गया अपने आपको उसने इंट्रोड्यूस कर वाया वो बुचता है तुम यहां कर क्या रह हमें यहां और हमारे और मेंन गारेक्टे से मेंले जैच से पहले पार्फनी ने बात की थी उससे पता था याईजदु देख पहता गया लगा नेकलत कि उसके घखन यहां आ पहाई थी नकास कि देख इसालो कुछ ही होता हम अगर खुद के बारे में सोचे तो हमने हम लगता रहता है कि हम बुरे हैं पर ऐसा कुछ भी नहीं होता डैफनी को जैक की बात बहुत अच्छी लगी थी। अगली मौर्णी में फ्रैंग ने डाफनी को मैसेच किया, उसने उसे गंब के गाने भेज दिये थे, डाफनी ने पूचा कि तुम्हें नमबर कैसे मिला, फ्रैंग ने आगे पूचा कि क्या अब भी तुम सोबर हो, डाफनी कहती कि मैं ठीक हूँ, अगले दिन जब वो अपने temporary काम पर थी तो वहाँ पर जैक आकर उससे मिलता है जैक ने उसे पूछा क्या तुम मेरे साथ drink पर आओगी डैफनी कहती है कि आज कल मैं कुछ भी drink नहीं करें पर तुम्हें company देने के लिए मैं आ सकती हूँ इनकी फिर date fix होगी पर डैफनी ने clear कर दिया कि सिर्फ as a friendly date पर जा रहे है date पर जैक डैफनी से कहता है तुम मुझे बहुत ही अलग लगी मुझे तुम्हें जानना था एक long conversation चाहिए थी इसके बाद इसके बाद अलग अलग चीज़ों को लेकर ये दोनों बहुत बाते करते हैं डैफनी पॉट्स पर design करको उन्हें sell भी करती थी उसे बहुत अच्छा लगता था तो ये भी जैक को उसने दिखाया जैक कहता है कि तुम बहुत ही amazing हो ये जब बात कर रहे थे तब ही डैफनी को फ्रैंक का message आता है उसनों से मिलने के लिए बुला है फिर जगा fix करकर फ्रैंक और डैफनी ये अगली दिन मिले फ्रैंक उससे कहता है तुमने मुझे बहुत दर्थ पहुचा है मुझसे ना कहा और जैक के साथ date पर गए डैफनी कोई बात समझ में नहीं आती तो फ्रैंक ने कहा कि जैक मेरा best friend है डैफनी इसके लिए sorry कहती है उसने कहा वैसे विस सब चीज़ों से मैं break लेना चाहती हूँ वो फिर से relationship को complicated नहीं कर सकती है उसने कहा मुझे तुम दोनों से बात नहीं कर चाहिए वो यहां से जाने वाली थी इससे पहले एक दूसरे को hug करते है और directly kiss करने लग गया इन दोनों की first meeting से एक दूसरे में attraction बहुत ही powerful था तो directly intimate हो जाते है अगली दिन डैफनी को जैक का message है उसमें लिखा था कि Frank और मेरी बात हुए सब कुछ ठीक है जादा वरी मत कर डैफनी फिर Frank से बुछती है तुमने उसे क्या बता है Frank कहता है उसे जादा कुछ पता नहीं है डैफनी फिर Frank को बता देती है कि वो कोई भी relationship नहीं चाहती है वो एक दूसरे को date नहीं कर सकते है इसके बाद डैफनी को जैक का message आता है इसमें लिखा था यह मुझे लगता ह है दोनों को smoking अच्छी लगती है डैफनी ने चैक से बुछा तुम और फ्रैंक के दोनों कैसे दोस्त हो जैक कहता है कि हो मेरा best friend है पर फिर भी मैं उस पर ज्यादा depend नहीं कर सकता वो कभी भी गायव हो जाता है उसने मुझसे पैसे लिये थे पर कभी भी वापस नहीं किया उसकी लड़कियों के साथ अच्छी relationship नहीं बन बाती है उसकी last girlfriend उसके वज़े से पूरी तरीके से बरबात होके है इन दोनों को actual में एक दूसरे के साथ connection महसुस हुआ था तो आज रात दोनों intimate हो जाते है अगली दिन डैफनी अपनी niece को जब school से घर लेकर आई तो उसकी sister और उसके husband में जगड़ा चल रहा था डैफनी बहुत दिनों से उनके घर पर रह रही है इस sister के husband को अच्छा नहीं लगता डैफनी ने सब बात सुन ली थी उसके ex boyfriend ने उसे marriage proposal के लिए ring दी थी इसे sell करकर जो भी पैसे आते है इसे और rent पर house ले ले लेती है moving करते हो अगने सब चीजों में उसे ex boyfriend का एक later मिला उसमें लिखा था कि शायद हम एक दूसरे से दूर चले गए हो पर अगले जनम में हम फिर से एक दूसरे को ढूंडी लेंगे वो भी believe करता था कि डैफनी उसके लिए perfect थी वो उसे commitment चाहता था शायद डैफनी इसके लिए ready नहीं थी इसी वज़े से उनका break up हो गया अब अगले कुछ scenes में हम देखते हैं डैफनी और जैक के relationship आगे बढ़ रही थी एक दिन फ्रैंक का उसे message आता है कहता है तुम तो अच्छी तरीके से move on कर चुकी हूँ डैफनी कहती कि मैं process में हूँ डैफनी लिखती कि मैं तुमारे बार में सोच रही थी थी अब कुछ दिनों के लिए जैक जरा काम से बाहर जाने वाला था जैक का dog कहा रहेगा ये एक problem था तो डैफनी कहती है तुमारे यहाँ आकर रह सकती हो जैक ने कहा कि फ्रैंक उसका खैल रख सकता है आज रात जैक ने एक party रखी थी तो उसमें फ्रैंक भी आया आज रात हम देख सकते हैं कि फ्रैंक और डैफनी की नजर सिफ एक दुसरे पर ही थी है एक दिन फ्रैंक डैफनी के घर पर आ गया, कहता है, फ्रैंक के डॉक कोप तुम्हें समालना पड़ेगा, वो ट्रिप के लिए कही दूर जा रहा था, डैफनी कहती कि मेरे अपार्मेंट पर डॉक्स रखना अलाउड नहीं है, पर फिर भी फ्रैंक उसे फोर्स करकर रख कर ज थोड़ी दर में फिर से वो वापस आया, डॉक की लीच देने के लिए, ये दोनों एक दूसरे पर फ्रस्टेटर थे, तो डारेकली किस करने लग गया, वही पर इंटिमेट हो जाते है, फ्रैंक ने डैफनी से पूछा, क्या तुम मेरे साथ चल सकती हो, डैफनी ने भी इस तो नोडिस करती है, फ्रैंक ड्रक्स कर रहा है, ये बात उसे सही नहीं लगती, उसनों उसे कन्टरंट किया, फ्रैंक ने कहा कि मुझसे फाइट मत करो, हमारी रिलेशनशिप इतनी अच्छे चल रही है, इसे बरबात क्यों करना, इस तरीकी की फ्रैंस की आदोत की वज़ अच्छा नहीं लगता तो चली जाती है, सारी सिचुएशन को लेकर ड्री ने अपने फ्रेंड इंग्रित से बात की, इंग्रित पूछती कि ये सब हुआ कैसे, ड्री ने कहा कि वही तुगेशन है, ये सब हुआ कैसे, अपने एक सेन में हम देखते हैं, इस आएक अपने ट उसने उसे जबर्दस्ती करने की कोशिश की थी, पर ड्री ने उसे रोक लिया था, उस इंसलन के बाद वो डिस्टब हो गई थी, पर आज रात उस कोवर करके आखों में आखे डाल कर, उसे और डरा देती है, आज कल जैक के साथ उसकी रिलेशनशिप अच्छी चल रही थी एक दिन उसे ज़रा अजिब लगने लगया, तो उसने प्रेइडनसी टेस्ट करवाई, तो एक पॉजिटिव आती है, वो घर पर आई तो जैक उसे गहता है कि मुझे एक अलग कंट्री में एक बहुत अच्छी जॉब के ओफर आ गई है, वो बहुत ही एक्साइटेड था और डैफनी के साथ long distance relationship continue करने के लिए ready था, वो मन्त में एक दो बार उसे मिलने के लिए आ जाता, इस तरीके से वो relationship continue कर सकते थे, डैफनी इस बच्चे को लेकर बहुत ही confused थी, वो जैक को फ्रैंक के बारे में सबको सच सच बता देती है, उसे पता नहीं था कि बेबी किसक जैक इस बात से बहुत ही हर्ड हो क्या, उसे घर से निकाल देता है, डैफनी अपने फ्रैंड इंग्रित के पास आई, उसे सब कुछ इसे बता देती है, उसे समझ में नहीं आता कि इस बेबी को उसे रखना चाहिए या अबॉट करना चाहिए, इंग्रित उसे बताती है कि तुम कुछ भी डिसीजन लो, तुम्हारी आगे की लाइफ अच्छे ही होगी, पर एक बात ध्यान रखना, तुम हमेशा प्यार ढूनती रही, तुम्हें लगता है कि तुम्हें कोई भी प्यार नहीं करता, पर अब तुम इस बेबी पर प्यार कर सकती हूँ, ये बेबी हम लाइफ में उसे एक अलग परस्पेक्ट्टू मिला है, अब वो एक बेटर परसन बनना चाहती थी, जैक उसके लिए खुश था, पर वो डैफनी के लिए कुछ भी कर नहीं सकता, उसकी लाइफ का पार्ट बन नहीं सकता, आजकल डैफनी छोटे बच्चों को देखती है, उसके पास उसकी मदर आई, उसे कहती है, तुम्हें लग रहा होगा कि मैंने लाइफ में बहुत सारी मिस्टिक्स की है, मैंने जो भी कया, अपने लिए अलग लग लाइफ पार्टनर ढूंटी रही, मैंने सिर्फ यो तुम्हारे लिए कया था, तुम्हें फादर का प्यार मिल सके यह बहुत ही important था डैफनी ने अब अपनी mother को माफ कर दिया था वो एक दिन अपने old job पर call कर दिया है उसने जो भी situation थी यह सही से समझा दिये वो job उसे फिर से वापस मिल जाता है और इसके बाद थोड़ा time बीच चुका है बहुत दिनों कि मेरी बेटी सिर्फ मेरी है जैक और फ्रैंक दोनों से छोड़ कर जले गए तो अब वो किसी के साथ भी उसे पाटना नहीं चाहती फ्रैंक को इस सुनकर बहुत अच्छा लगा उसने realize किया था कि life में father बनने के लिए अब वो ready था अब इतने सारे time के बाद वो finally move on कर चुकी है वो एक दिन जब उनी mother के साथ थी तो mother ने कहा तुम मेरे साथ आकर रह सकती हो वो जो तुम्हारा खया लगना है तुम्हारे baby को समालना है अपनी mother का support ये डाफनी को बहुत अच्छा लगा और इस बात के लिए मान गी वो अग लगी की life भी अच्छी होगी वो इस moment में खुश थी इसी के साथ movie end हो जाती है इस movie में डाफनी को लगता था कि उससे सचा प्यार कोई भी कर नहीं सकता उसकी sister mother उसके boyfriends कोई भी उसके लिए helpful नहीं है जब वो pregnant हुई तब उसने realize किया जो प्यार उसे नहीं मिल पाया ये प लाइक और कमेंट जरूर कर दीजेगा ये बहुत सारी movies लेकर आता है तो प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिवेशन आइकों नहीं मत भूलेगा हम फिर से मिलेंगे और एक नम्यों के साथ तब तक लिए थैंक्यू और आप अपने आपका खैल रखि प्लीज चानल को सब्सक्राइब कर देख लिए जासले जाड़ और कि चर्ज़ नव्यष टृ। झाल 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 झाल